इस वीडियो में हम लोग WB SET यानि West Bengal SET 2020 का जो रिजल्ट है वो डिकलेर हो गया है तो कैसे चेक करना है वो इंपॉर्टेंट है कई बार ऐसा हो तेक स्टूडेंस को मालूम ही नहीं होता है कि WB SET का रिजल्ट निकल भी आता है और वो चेक नहीं कर पाते हैं यानि West Bengal का जो कि West Bengal SET का रिजल्ट डिकलेर हो गया है और वो इधर उधर डूंट रहे थे तो आपके साथ ऐसा नहीं हो इसलिए मेक शूर करें कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो यह एक्स्क्रूसिफ चैनल है जहां इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो डेफिनेटल बात यहां पर यह हो गई है कि स्टूडेंस को जो है कैसे चेक करना है वह स्टेप बाए स्टेप बताऊंगा अगर आपने कोई भी गलती ही कि तो डेफिनेटल आपको क्या करना है किसी ब्राउजर में आपको Google.com उपन करना है और वहां पर आपको लिखना है WBSET 2020 और उसके आगे आपको लिखना है IAS Paper IAS Paper एक exclusive website है जहां पर West Bengal Set यहांने WBSET से related सारे information आती है कोई गलती नहीं करनी exactly same to same लिखना है कोई भी अपने मन से नहीं लिखना है तो आप इसे चेक करेंगे जैसे आप इसे चेक करेंगे नहीं चीज़े पाएंगे तो WBSET लिखना है आपको और इसे सर्च करना है जैसे मैं इसे सर्च करूँगा नए टरब जाएंगे और यहां पर आप देख सकते हैं आपको देख रहा है यहां पर IAS Paper.net WBSET इसे ही open करन हो गया आप देख सकते हैं यहां पर open हो गया है यहां पर WBSET 2020 यहां पर आप देख सकते हैं WB 22nd SET 2020 result has been declared on 11th July यहां आज के दिन SET का result निकला है West Bengal State eligibility test बोला जाता है इसे यहां पर देख सकते है WB 22nd SET 2020 notification result has been declared okay यहां पर 22nd SET का result declare हो गया 11th July गो click here to check result okay उसे पहले आप चाहे तो कुछ details देख सकते हैं उससे पहले आप से request है किए forms ज़रूर भर दें आपका full नाम आपका email ID आपका contact number आप कौन से राजियस हैं मैं West Bengal के रहने वाला हूं तो मैं West Bengal पर click करूंगा आप कहीं और के हो सकते हैं तो मैं West Bengal के मुशीरा माफ कीजीगा मुर्शीदाबाद के छोटे से गाव में रहता हूं तो इस पर click कर दिया highest qualification मतलब कहुं से course में इंटरस्टे है एक्जांपल के तरफ में में इंटरस्टे हूं में मांस्टर डिग्री है तो get free council पर click करना हो के तो उसके बाद क्या हो या फिर कोई भी update आता है या फिर कोई भी admission की notification निकलती है वेकेंसी निकलती है तो आपको offers आते रहेंगे तो get free council पर click करना काफी important है यहां पर पता दो कि wbc 2020 का result declare हो गया 11th july 2020 click here to check result details उससे पहला अगर आपको कुछ detail देखना है application पर अप्लिकेशन पर एक्टरिया definitely आपको मालूम होना चाहिए तो यहां पर देखते हैं wbc 2019 result has been declared 2019 result यानि 11th july को निकला हुआ है तो इसका application form आप बता दूं कि September में 2nd September को आया था 30th September को last date था application fees जो है 15 October को हुआ application last date admit का 9th December को है examination 19th January को हुआ answer की 24th January को हुआ और 11th july 2020 को result declare हुआ है अगर आपने last time यह form भ यहां पर देख सकते हैं वेस्ट बेंगौल 22nd set result has been declared on 11 July क्लिक here to check result जैसा वेस्ट पर क्लिक करेंगे ने यहां पर असली चीज चालो होती है तो यहां पर आपको क्या करना है बता देता हूं मैं आपको यहां पर आपको result चेक करना है यहां पर आपको result चेक करना है यहां पर क्लिक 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 करना है और यहां पर get password पर क्लिक करना उसके बाद क्या होगा जो भी आपका user ID है मतलब जो भी password है आपको SMS के जरीए मिल जाएगा इस तरह से सारी चीज़े करनी है तो यहां पर click कर देता हूँ जिससे अकट जाएगा और दुबार आप लॉगिन कर पाएंगे अगर यहां पर यहां पर click कर सकते हैं नए टाप में जाएंगे और लॉगिन कर पाएंगे काफी simple है काफी self-explanatory है user name and password डाल के आपको check करना तो यह थोड़ा साइट दी रहे है नेट की problem हो सकती है फिर server का problem हो सकता है तो उमीद है इस वीडियो ने आपके West Bengal 22nd set 2020 का जो 19 का result है उसके बारे में सारे queries को solve किया रहा है अगा description में लिंक है उसे open कर रहे हैं फिर जैसे मैंने बरता है आप ऐसे भी cake कर सकते है Thank you so much for watching